ही चिल्रेन, वेलकम बाक तो विद्यादी टुटोरियल्स सो चिल्रेन, इना प्रेविस क्लास्ट वी हास्ताट एक्ससाइस 4.3 सो एक्ससाइस 4.3 लो मना फिर्स तू कांस्रक्शन साने वी सोल चेसको नाम कदा सो क्वाद्रिलेटरल M-O-R-E, क्वाद्रिलेटल P-L-A-N, इरो निटल्यो का कंस्रक्शन साने वी मना प्रेविस क्लास्ट लो चेप कुन्नाम सो टुडे, लेट उस सी क्वेशिन नमबर 3 और क्वेशिन नमबर 4 एक्ससाइस 4.3 क्वेशिन नमबर 3 पाललोग्राम H-E-A-R सो इकड मनम H-E-A-R अने पाललोग्राम नी कंस्रक्शे आली वेर, H-E is equal to 5 cm, E-A is equal to 6 cm, आंगिल R is equal to 85 degrees सो इमेशेमेंट्स यूस्ट चेसी मनम पाललोग्राम नी कंस्रक्शे आली सो फर्स्ट अपॉल, लेट उस ट्रौ धी रफ फिगर सो करक्पिकर ट्रौचेस कुन्दामा, सो पाललोग्राम लो मनके opposite sides पालल गा उन्टाई का बट्टी सो पाललोग्राम नी ट्रौचेस कुन्दाम सो इपाललोग्राम की ये मन नेम चेसारू H-E-A-R सो ह-E-A-R सो इकड़ ह-E अन्दी चरू 5 cm सो ह-E is 5 cm E-A is equal to 6 cm सो E-A अन्टा 6 cm Next, आंगिल R is equal to 85 degrees सो आंगिल R is 85 degrees सो इपाललोग्राम येक्को प्रोपट्टीस अन्टेवी मनके तेल्सू सो पाललोग्राम लो मनकी opposite sides equal गा उन्टाई कदा सो ह-E 5 cm साय ते ह-E की opposite गा उन्ना R-E कोड 5 cm साय उन्टाई कदा एंदुको आंटे opposite sides are equal इन्ये पाललोग्राम सो opposite sides equal गा उन्टाई का बट्टी R-E कोड 5 cm Next, E-A 6 cm साय ते दानिको opposite के उन्ना HR कोड 6 cm से कदा सो opposite sides equal का बट्टी HR is also 6 cm सो मनकी इंको का प्रोपट्टी कोड तेल्सू एंट अधी मनकी adjacent sides सम्मने दि एन्तुंडाली 180 डिग्रीस उन्टाई सो इककड मनकी angle R 85 डिग्रीस आय ते angle H plus angle R is equal to 180 अन्रास कोच कदा एंदुकु वांटे sum of adjacent angles इन्ये पाललोग्राम is 180 डिग्रीस सो आप्रोपट्टी यूस चेसी मने एन्रास तुना मन्टे angle R plus angle H is equal to 180 डिग्रीस सो angle R एंता 85 plus angle H is equal to 180 सो angle H is equal to 180 minus 85 सो 180 लोंची 80 निसब्राक्च चासते एंतु सुन्दी 180 लोंची 80 निसब्राक्च चासते 100 सो 100 लोंची 5 निसब्राक्च चासते इट विल बी 95 सो angle H is equal to 95 डिग्रीस सो angle H कोड मनकी ओच्चे सिल्दी एंताधी it is 95 डिग्रीस सो मनकी इपड़ू adjacent angles अने वी देल्स पोईनी सो इंको को property कोड़ उन्दी कद़ पाललो ग्राम लो opposite size equal गाउंटाई opposite angles कोड़ इक्वल गाउंटाई सो angle R 85 डिग्रीस आयते तानिको opposite कोड़ एंती angle E सो angle E कोड 85 डिग्रीस है कद़ सो this is 85 डिग्रीस next angle H 95 डिग्रीस आयते angle E कोड 95 डिग्रीस है कद़ एंदुको आंटे opposite angles आर equal इन्य पाललो ग्राम सो पाललो ग्राम लो मनम अन्नी measurements कोड़ E को प्रापर्टीस ड्वारा मनम रासे एच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् draw चेद दा so let us take a scale and draw 5 cm line segment so scale नी थीज़को नी 0 डिग्र उक पॉइंट नी place चेशको आली 5 डिग्र उक पॉइंट नी place चेशको आली so 5 डिग्र उक पॉइंट नी place चेशको आली so इट 2 points नी join चेस्च्च्च्चु मनो उक लाइन आने दी draw चेसा so this is 5 cm so 5 cm draw चेसको नां कदा so इद एंटी R A so R A line segment नी draw चेसा so next एंच याली 85 degrees so angle R एंद इच्चारू 85 degrees इच्चारू so protractor नी थीज़को नी एंदु को आंटे अधी standard angle कादु कदा so angle R is equal to 85 degrees अने दी मनो protractor तो रासेद so protractor नी मनम exact का point R देगर प्लेस चेसी reading अने दी 85 चूडाली मनम 85 एथे angle अने दी draw चेस्तु नां मू so 8 नंच रीडिंग अने दी चूडाली so 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 so 80 की 90 की मद्धिलो उन्धिलो उन्धिकदा लाइन that is 85 so 85 degrees so scale दीसको नी a point नी join चेद्धा so this is 85 degrees so angle R is 85 degrees next angle A इच्चारू angle A अन्धि इच्चारू 95 degrees इच्चारू so protractor नी दीसको नी 95 degrees angle नी draw चेयाली so point A इच्चार एग्जाक्टगा मनन इच्चार नी प्लेस्ट नी प्लेस्ट चेयाली so a point ने दी a line मेद coincide आयेट अटट्टू मनन प्लेस्ट नी प्लेस्ट चेयाली so चाल मंदी protractor तो measurement दीसकोड़ अने दी wrong चेस्टू उन्टारू so जाक्रत्तका मीरू measurement आन। आने दी दीसकोड़ी so एग्जाक्टगा point A एग्जेश्ट चेयाली so इप्पुटर रेडिंग एट वाइट च्चूढ़ाली मनन इच्च्च्च्च्च्च्च जिस्तू 95 डिग्रीस आंगिल नी इविदंग मननन ड्रॉच चेस्तां So A नी पोईंट नी जोईंट चेस्तु मनन उका लाइना नीदी ड्रॉच चेसको वाल So this is 95 डिग्रीस So next एंचे द्धां So इकड़ वरको मनन काईपेंदी कदा R A नी ड्रॉच चेसां So इकड़ 85 सेंटीमेटरस आंगिल नी ड्रॉच चेसां And इकड़ 95 डिग्रीस आंगिल नी ड्रॉच चेसां So इपड़ नेक्स्ट एंचे याली 6 सेंटीमेटरस रेडियस दूरणलो मनन की हेच्च अने पोईंट उन्ट उन्दी कावट्टी 6 सेंटीमेटरस रेडियस दूर नी ड्रॉच चेसां So, 6 centimeters So, 6 हुँँदी कदा So, R अने point देगर place चेसी 6 centimeters radius तो एक आर्क नी draw चेसा So, इए आर्क इए line नी एक point देगर intersect चेस हुँदी So, आ point एमा हुथ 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 It is point H So, this is point H So, this is 6 centimeters So, next same अधे विदंगा मल्ली 6 centimeters radius नी consider चेसी एद एग़ नोंची मनों एक आर्क नेदी draw चेस्ती मनकी इपोईंट आनेदी उच्छस सुँदी So, let us take 6 centimeters radius again So, 6 centimeters radius तो मल्ली मनम एद एग़ नोंची इंक उख आर्क नी draw चेसे आली So, इपड़ मनकी इआर्क नेदी उख पोईंट देगर इंटरसेक्ट आओथ हुथ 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 So, इपड़ मनन चूसते, इधी 95 degrees हुंंट उंट उंट इदी 85 degrees हुँथ हुथ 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 H-E-A-R So, very easy no Now, let us see the steps of construction So, steps of construction First, मनन एज़ जिसां Draw R-A is equal to 5 centimeters So, R-A ओक का line segment अनेदी टो चेसकुनां That is 5 centimeters So, next change is draw angle R is equal to 85 degrees. So, angle R एंधे रोचे सम 85 degrees रोचे सम. So, with the help of the protractor. So, protractor help तोटी, angle R 85 degrees रोचे सम. So, next angle A is equal to 95 degrees. So, next angle A, A point ते गुननँछी, मनम angle A नी रोचे सकुननम. Protractor एंधे रोचे सकुननम, एंधे रोचे सकुननम. It is 95 degrees. Next, from point R with the radius 6 cm, draw an arc which cuts the line at point H. So, R दिगर नुँची 6 cm radius तो एंधे रोचे सम. So, इंधे रोचे सम. So, this is point H. Next, from point A with radius 6 cm, draw an arc which cuts the line at point E. So, A दिगर नुँची 6 cm radius तो इंगो का arc नेदी draw चेसकुननम. So, इपोइंट, E ने पोइंट दिगर, E arc cut चेस्तुन्दी, E line नी. So, this is point E. Next, now join H and E. So, H नी, E नी join चेसे सम. So, this is 5 cm. So, इपोड मन की पालेलोग्रम H E A R ने धी फोऊमे पोहिंदी. Thus, the पालेलोग्रम H E A R is formed. Understood, children? Now, let's see the fourth construction. So, question number 4. Rectangle O K A Y. So, O K A Y अने Rectangle नी मनम कंस्ट्रक्च चेहाली. Where, O K is equal to 7 cm, क A is equal to 5 cm. So, इकड़ो only 2 measurements अने विमनी कीच्छारू? So, rectangle नी ड्रॉ चेहाली. So, first of all, वोगा रप्पी गरने दि ड्रो चेसकुन्दाम. So rectangle shape लो एक रप्पी गराने दी ट्रॉ चेद दां So rectangle के मन नेम चीज़ारू O-K-A-Y कदा So O-K-A-Y So O-K अंती चारू O-K is equal to 7 cm So this is 7 cm Next K-A is equal to 5 cm So K-A एंता 5 cm इरोंडे मनिक तल्सू So reminding A information कोड़ मनिकी इवलेदू कानी मनिकी properties of rectangle तेल्स कदा So rectangle योक्क properties एंटी Opposite sides are equal Opposite sides equal गा उन्टाई कदा So O-K 7 cm साइथे A-Y कोड 7 cm से उन्टोंदी Next K-A 7 cm साइथे Sorry K-A 5 cm साइथे दानिकी opposite का उन्टाई O-Y कोड 5 cm से कदा So it is 5 cm So opposite sides equal गा उन्टाई का बट्टी इला रासेसान So next मनिकी इवलेदू So rectangle लो अन्नी आंगिल्स कूड एम उन्टाई Right angles उन्टाई So अन्नी आंगिल्स 90 डिग्रेस So इव अन्नी कूड right angles So इपड मनु देगिर अन्नी आंगिल्स उन्नाई अन्नी sides योक्क measurement कूड उन्नाई So इपड मनु quadrilेट्रल नी अधि rectangle नी easy गा द्रौचेस है चू So this is the rough figure So let us construct the rectangle O-K-A-Y now So first of all let us draw the line segment So A line segment नी द्रौचेस कुन्दाम 7 cm line segment नी द्रौचेस कुन्दाम YA is equal to 7 cm So 7 cm line segment नी द्रौचेस कुन्दाम So let us take the scale and draw YA is equal to 7 cm So 0 देगर उकक point नी प्लेस चेस कुवाली 7 देगर उकक point नी प्लेस चेस कुवाली So 2 points नी कोड़ जोईन चेस्तु मन उकक line segment नी द्रौचे याली So this is 7 cm So YA So YA line segment नी द्रौचेस सां So next YA देगर 90 degrees आंगिल हुंदी YA देगर कोड 90 degrees आंगिल हुंदी So 90 degrees आनेदी उक standard आंगिल So standard आंगिल काबट्टी मनं compass नी यूस चेसी 90 degrees आंगिल आनेदी ड्रौचे याच्चु So first एंचे द्धा So Y देगर 90 degrees आंगिल आनेदी चेत्धा अक्कड कमपास नी प्लेस चेसी इंको का आर्क नी ड्रौचे याली So this is 60 degrees So next मल्ली इककडे कमपास नी प्लेस चेसी इंको का आर्क नी ड्रौचेस्ते This will be 120 degrees So 60 degrees 120 degrees So 20 इलके मध्यलों मनेकी 90 degrees आनेदी ओस्तुंदी So एंचे याली इककर नंची ओक आर्क So इककर नंची कूड इंक ओक आर्क So इटू आर्क्स इंटर्सेक्टाइए पोइंट मनेकी 90 degrees होथुंदी So let us join these two points So this is 90 degrees So 90 degrees आंगिल आनेदी मनम ड्रौचेस्ता So same इदे प्रोसीजरलों मनम एदेग्गर कूड 90 degrees आंगिल आनेदी ड्रौचेया So एदेग्गर कूड मनम 90 degrees आंगिल आनेदी ड्रौचेत्ता So एदेन उकक पिक्सिर्ड रेडियस दीसको आली So इप्सिर्ड रेडियस दो मनम एपोईन्ट देग्गनूंची उकक फुल आर्क नी ड्रौचेत्ता So एदेग्गर प्लेस चेसी उकक फुल आर्क नेदी ड्रौचेया So उकक फुल आर्क ड्रौचेसिन तर्वात सो सेम अधे पिक्सिट रेडियस तो मनम इप पोईंट आंटे इए आर्क इ लाइन सेग्मेंट नी यक्कड एत्ट कर्चेस्तुंदो आ पोईंट तेकर नीडिनी प्लेश चेसी उक आर्क नी ट्रॉच चेयाली सो एगेन इए आर्क इए आर्क नी यक्कड एत्ट कर्चेस्तुंदो आपकड प्लेश चेसी इंक उक आर्क नी ट्रॉच चेयाली सो दिसस्स्ती डिग्रिस दिसस्स वन्ट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वें सो चूसे रहा, this is 90 degrees सो इपड़ मनं angle y draw चेसे सां, angle a कोड़ चेसे सां 90 degrees, 90 degrees सो नेक्स्ट मनंकी o point कावाली, k point कावाली सो o point कावाली अंटे y देग्गर नोंची मनं इन्द डिस्टेंस लो ओंधी सो 5 cm डिस्टेंस लो ओंधी कदा, सो 5 cm रेडियस तो ओका आध काने दी draw चेस्ते मनंकी o अने point उचेस्तांदी सो लेट अस टेक 5 cm रेडियस अंदी कमपास सो कमपास दीसको नी 5 cm रेडियस नी दीसकोंदा सो 0 to 5, सो 5 cm रेडियस नी एग्जाट गा मेज़र चेसी कमपास पाइना दीसकोंदी सो दिससे 5 cm, सो 5 cm रेडियस तो ओटी वाइ देग्गर नोंची मनोगा आर्क नी ड्रौचे याली सो निक्स्ट सेम अधे 5 cm डिस्टेंस लो मनकी एदेग्गर नोंची ड्रौचेस्ते के पोइंट आने दी उस्तोंदी सो ये देग्गर प्लेस चेसी 5 cm रेडियस तो इंको का आर्क नी ड्रौचे द्धा सो इपपड मनकी 2 points हुच्छ नी कदा सो दिसस पोइंट O सो इपोइंट A मोँ पोइंट O और दिसस पोइंट K सो दिसस पोइंट K सो O नी K नी कोड जोइंट चेस्तु मने उक लाइन नी ड्रौचेसे द्धान सो दिसस रेक्टांगिल O K A Y सो इककड कोड मनकी 90 डिग्रीस आंगिल उन्टोंदी इककड कोड 90 डिग्रीस आंगिल अने दी उस्तोंदी सो इफ यू ओन्ट, you can check it सो इस रेक्टांगल O K A Y अधस्योचे चिल्रन, नव लेप्स सी दी स्टेप्स आंगिल सो इस दी स्टेप्स आंगिल सो फस्स्टेपल मने इन चेस्म रा य ए इस एक्वल तो 7 cm सो य नची ये वर को 7 cm लाइन इन चेस्म सो 7 cm लाइन चेक्मेंट रा चेसिन तरवाथ from point Y construct an angle of 90 degrees with the help of a compass सो य देग्गर नंची compass help तो मनम 90 degrees angle अने धी construct चेस्कुन सो next from point A construct an angle of 90 degrees with the help of a compass सो य देग्गर नंची कूड मनम 90 degrees angle अने धी compass योका help तो construct चेस्कुन सो next with Y as center and radius 5 cm draw an arc which cuts the line at O सो Y देग्गर नंची 5 cm radius तो उका arc अने धी draw चेस्कुन सो य आर्क य लाइन नी O अने point देग्र कट्चेस्कुन next with A as center and radius 5 cm draw an arc which cuts the line at K सो य देग्गर नंची 5 cm radius तो उका arc अने धी draw चेस्कुन सो य आर्क क K अने point देग्र य लाइन नी cut चेस्कुन now join O and K so O नी K नी कुड जोइन चेस्कुन thus the rectangle O K A Y is formed so इप्पुड मनिकी O K A Y अने rectangular form आपेंदी understood children so children this is the end of exercise 4.3 so exercise 4.3 लो उन्ना 4 constructions कुड़ा मीक कुड़ा अध्दमैनी कदा so 4 constructions लो मनं common अग्जो चेसिंदेंटी compass नी यूस चेसी angle अने धी construct चेसा so compass नी यूस चेसी angle ये विदंगा construct चेसे आमू अने धी मीक अध्दमैते इए exercise अन्ता कुड़ा मीक कुड़ा चाला easy गा उन्टुन्दी so practice well children so एकको सालू practice चेस्थू उन्टे angle construction अने धी मीक कुड़ा easy आउथू तुन्दी so next class लो मल्ली next exercise तो मल्ली कलिद्धा until then thank you children so इवीडियो गणका मीक कुड़ा नच्चना टलाएती तापकोंड़ like चेंदी, share चेंदी, subscribe चेंदी so we will meet up in the next class until then thank you children keep smiling bye bye have a nice day